कैसे आप सभी होब कि आप अच्छे होंगे तो आज इस व्लोग में हम आपको वालमिकी नगर और वालमिकी नगर टाइगर डिजर्ब के बारे में बताने वाले हैं बिहार का कस्मीर की सुन्दरता को दिखाने वाले हैं यहां क्या-क्या नया नया तूरिश्ट spots add हुए है वो हम आपको बताने वाले हैं और अभी आना कितना सही है कितना अच्छा होगा वो सारा मतलब information बताने वाले हैं तो मैं हूँ आपका दोस्त राजीव आरया और आप देखना सुरू कर चुके आपका अपना चैनल Traveller आरया को तो चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अन तक देखें कि आपको सारा information मिले विहार की कस्मीर के बारे में तो चलिए काम 25 करते हैं और वीडियो को start करते हैं अभी हम है गोल्चुक और गोल्चुक वालमी की नगल का बसस्टैन भी है तो आप किसी भी बारे छोटे सहर से यहां पर पहुंच सकते हैं तो अभी हम आ गहे हैं थ्रियाडी फूल और ये चौक जो है तो काफी important है क्योंकि ये जाती है सामने जो आप रोट देख रहे हैं तो काफी खुबसूरत है काफी चार्चान लगाती है इस नजारे में तो अभी हम सीदे चलते हैं पॉइंट की ओर जो आपको जानना है तो फिलाल हम है पहला पॉइंट वालमी की नगर का जो की बैराज डैम है और ये डैम जो आपको सामने दिख रहा है ये भारत और नेपाल को जोड़ता है ये जो डैम बना हुआ है वो है गंडाक रिबर पे जो की हिमाले से आती है और सामने का नजारा जो आपको दिख रहा हुगा एकदम राप्चिक वाला दिख रहा हुगा और आपको अगर नेप साल की और यहां से जीलो किलूमीट अभी आपको एक सुन्दर सा जगमगाता सा एक डैम दिख रहा होगा सामने मौंटें दिख रहा होगी और एक खुबसूरत नजारा दिख रहा होगा यह सिमला और मनाली से कम नहीं है तो आप एक बाड़ा है और यह काफी एक अलग व्यू का अंदाजा रहे तो अभी देखिए यहां का नजारा कुछ अलग है अभी कुछ दिर पहले आपने देखा होगा कि अलग व्यू था तो फिलहाल हम अभी दूसरे पॉइंट के तरफ बर रहे हैं और आपको एकदम यह ब्लॉक पुड़ा दिखना चाहिए बिहार की कस्मीर को एक नई उचाईयों की तरफ ले जाइए सेर कीजिए और अच्छे सेर कीजिए तो दूसरा जो पॉइंट है वो है काली घाट जो कि आपको यहां से गर्मियों के टाइम में आपको काफी अच्छा पहार मिलेगा काफी अच्छा मांटेन का नजारा मिलेगा और अभी फि पश्मीर क्यों कहते हैं तो भाईया अभी हम निकल रहे हैं अगले पॉइंट के लिए जो कि होगा गंड़ करीबर राफ्टिंग पॉइंट और सामने आपको दिख रहा होगा कि काफी सैलानियों का भीर है और काफी यहां लोग टिखिनिंग मनाने अकसर आते रहते हैं ती सब्सक्राइब कर सकते हैं काफी मज़ेदार होता है और इसका ज्यादा प्राइस भी नहीं है सामने जो आप देख पार है वो है गोल घर और काफी सुन्दर इसका द्रिस से यहां से आपको मतलब उपर से एकितम अच्छे से व्यू दीखेगा पुरा वालमी कि नार पुरा वी टी आर का और इसका जो कोश्ट है टेन रूपीज मतलब टेन रूपीज में आप अंदर जाके टाइम में स्पेंड कर सकते हैं और इसका जो टाइमिंग है वो है दस बजे से लेके चार बजे साम तक तो यहां पर आपको जब आना होगा तो आप कॉंफर्टिविली बस स आ सकते पटना से 3000 बसे चलती है और अभी जो आप सामने देख रहे हैं वो है मुखमंतरी आवास तिथी वबने लेकिन यहां मुखमंतरी जब भी आते हैं तो यही रहते हैं सहलानियों की वीर देख ले आप और सामने जो है वो है इको पार्क तो काफी भीर है काफी यहां स से टिकट मिलते हैं तो आपब गुम सकते हैं यहां पर जो अगला पॉइंट है इको पार्क है और इसी के बगल में ज़ेश्ट बगल में जंगल केम्प है जहां से आप सफारी कर सकते हैं वी टी यार का यानि के वालिम की टाइगर डीजर्ब का जो की बिहार का इखिलोता रिजर्व है तो इस चीज़ को देखे काफी मनमोहक प्लेसेस हैं और हर एक पॉइंट पे हर एक चीज़ का व्यू बदलता है तो आप देख लें कि कितना खुबसूरत है एक बार आएं और इंजॉय करें पीछे जो हमें दिख रहा है यह जो आपको दिख रहा होगा रोड व हो जाता है कोलेश्वर के लिए जो कि वहां से जो वीटी यार मतलब एकदम नेपाल और इंडिया एकदम अगल भगल हो जाते हैं और सामने से एकदम असपश्टली जैसे कि मतलब यूं एक करम का दूरी होता है तो आप यहां पे भी जाए और इंजॉय करें तो यहां से ए एक अलग आनंद है यहां पे और यह अलग टाइम का सौट है सुर्य अस्त के टाइम का और हर एक जगह से मौंटेन कुछ अलग तरह की ही दिखती है कॉलेश्वर जाने से पहले आपको सामने कॉलेश्वर जूला मिलेगा तो आप यहां पे 20 रुपे देकर पूरा जूला का मज़ा ले सकते हैं तो अभी हम आपको लेके पहुँच चुके हैं कॉलेश्वर घाट और सामने आपको घाट दिख रहा हुआ और यह बस सीडियां उतरते ही आप नेपाल में होंगे तो काफी एक अलग फील आता है और सामने आपको चितवन निसनल पार्क दिख रहा लगबक 4-5 किलो मेटर आपको जंगल के अंदर जाना है साथ ही आप जंगल सफारी का जो रूट है यही से जाता है लेकिन आपको जंगल केम्प से बुक करना होगा और यह देखिए काफी आपको अंदर जंगल जंगली जानवर और काफी एक अलग लेवल का वियू तराइ मुवमेंट होने पर यह भागने लगता कैसे देख रहा है यह देखी देखी कि मुवमेंट हुआ और यह उठकर खरा हो चुका है अगला जो पॉइंट है वो है माता नर्देवी टेंपल जो कि आपको पिछे की द्वार दिख रहा होगा और यहां से लगभग 1.2 किलूमीटर अंदर जाएंगे तो आपको साउथ इंडियान डाल में आपको माता का मंदीर मीलेगा काफी संति पूर्न है और काफी मतलब आप वहां जाएंगे अंगा जरूर जाएंगे तो अगला जो पॉइंट है वह काफी गोल चोक के काफी कडिव है और वो है नौका बिहार और यहां पे आप बोटिंग कर सकते हैं यह जो रिवर देख रहे हैं आप वो अंगरीजों के टाइम का है और अभी हाल फिलाल में ही स्री नितिश कुमार जो की बिहार के मुख्य मंत्रिय है उन्होंने उटगाडं कड़ा है तो काफी सही है और यहां अब यहार के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि क्या है और इसका प्राइस क्या प्राइस तो पता है मुझे कि 30 रूपीज में पुरा अच्छे से अंदर तक बोटिंग कराते हैं और काफी एक पै टूटा हुआ था भाई साब थोड़ा प्रॉब्लम हो यह चलने में तो ज सामने आपको बैनर दिख रहे होंगे और अभी हाल फिलाल में इसका उद्गाटन किया गया और लिखा गया है जल जीवन हडियाली तो इसी के तहते इसे साप सौक्छ और बोटिंग के लिए बनाया गया है सामने जो लुक दिख रहा है व्यू दिख रहा है उसमें पूरा क पॉटेज लगेगा और साइड साइड और बहतरीन मार्केट टाइप का बनेगा जो कि इससे फॉरेस्ट विवाग ऑपरेट करेगी तो यह बहुत खतरनाक लुक देने वाला है और उपर से कुछ व्यू ऐसा दिखता है यह देखिए पूरा इकरम खतरनाक बनने वाला है व और आप भी आएं कभी न कभी यहां पर जरूर इंज्वाय करें क्योंकि बहुत ही एक अद्भूत द्रिश्य के शाथ यह है बिहार में बहुत सारे ऐसे जगह हैं जो कि लोग नहीं जानते तो आप वालमी की नगर टाइगर डीजर पाईए वालमी की नगर आईए और इसी अन्य अपडेट के साथ डफता के लिए चैहिंद हैं